सभी संगत को जैमाता की तो आज का विशे रहेगा कि हमारे शरीर के उपर सवारी आती थी और अभी भी आती है पर पहले क्या उता था कि सवारी बोलती थी वचन सत्य हो जाते थे लोगों का कारिय बना देती थी हमारे घर में भियन से दन से शरीर से स्वास्ते से हर प्रकार से जो है बरकत होती थी यानि के हमारे कारिया भी नहीं रुखते थे और एक असुकी जीवन हम लोग जी रहे थे पर हमें नहीं पता चल पा रहा है ऐसा क्या कारण हो गया कि अब सवारी के वचन भी जूट हो जाते हैं जो भी शक्ति हमारे उपर आती हमें नहीं पता कौन से शक्ति थी वो पर जायकारा किसी देवी का या देवता का अफने नाम ले करके ही लगाती थी यानि कि अगर किसी किसी को आशिरवाद दे देते तो आशिरवाद फल जाता था और हमारे घर के लिए अगर कोई वचन कर दिये के इतने दिनों में तुम्हारे ये कारिया पूर्ण हो जाये कारिया भी पूर्ण हो जाता था स्वपन के माध्यम से पूर्वा भास हो जाता था यानि कि अगर हमार वो जूट हो रहे हैं अब लोगों को कार्या ईGive बनता है अब शिरीर में दरद भी रहने लगा है पहले दरद नहीं रहता था अब हमारा पूजा पाठ करने को भी मन नहीं करता हमारे मंदिर में धूल जम चुकी है हमें ऐसा जो हमनत्र जाप करते थे पहले कि गंटा हमनत्र जाप कर लेते थे, अब हम से जाप नहीं करते बनता, अब पांच मिनट भी हमें धूप दीप लगाने के लिए भी मन नहीं करता तो ऐसा हुआ है, बहुत बच्चों के साथ हुआ है, किसी एक का सवाल नहीं है, ये कहीं के सवाल हैं और कि हमें एक जो अपना जाप छोड़ करके अपनी सवारी छोड़ करके एक लालच सामन में पैदा हो गया है कि बस अपने काम की तरफ भागो ये शक्तियां वक्तियां कुछ नहीं होती पर कुछ समय बाद हमें असास हो रहा है कि हमने अपनी शक्तियों को छोड़ कर जो हमने नियम बनाए थे उन नियमों को छोड़ करके गलत किया है तो अब हम अपनी सवारी को अपनी शक्ति को वापस कैसे पा सकते हैं कैसे जागरित कर सकते हैं इसका उपाय आप हमें बताएं तो सबसे पहली बात तो हम गलतियों की बात कर लेंगे जिनकी वज़ा से ये शायदी ये कारण हो सकते हैं कि आपकी शक्तियाप से रूष्ट हो गई है देखो जब आपने स्टार्टिंग में शुरुवाती दोर में पूजा पाट शुरू करी थी तब आपने किसी से नहीं पूछा था कि मैं ये पूजा या पाट करूँ आपके घर में कोई संकट आया कोई दुख आया अपने मातरानी से या किसी भी इश्ट से अपनी अरजी लगा दी ग्यारा रूपे की या एक रूपे की आपका कारिय वो संपुर्ण हो गया हो गया ना उसके बाद आप बोग परशाद भी चड़ा करके आ गए अब आपको लगा कि अरे वाब भई मातारानी की पूजा करने से अरजी रखने से तो हमारा काम हो गए हमा तो बहुत अच्छी है और अब हमारे भाव उनसे जुड़ गए ये शुरुआती दोर की बात कर रहे हम तो भाव जुड़ने के बाद क्या हुआ कि हमने उनकी जोत लगाना शुरू कर दिया पूजा पाट बढ़ा दिया यानि कि उनमे मगन रहने लगे भजन सुनने लगे हमें बूफर लगा कर भजन लगाना अच्छा लगता था हमें उन बजनों पे धिरे धिरे जूमना भी जराने लगे ये भाव से कनेक्ट हो गए हम यानि कि मन से जुड़ने लगे उस शक्ती के साथ अब क्या होता है कि कुछ समय बाद हाजरी के रूप में सवारी के रूप में उस भगवान की उर्जा उसके कन उसकी तरंग हमें मिलने लग गई और वही सवारी थी के प्रसन होकर के उसने अपनी कोई तरंग अपनी कोई उर्जा हमें बक्ष दी बक्ष दी तो उस उर्जा के कारण उस तरंग के कारण अब हमने अपने नियम बना लिए कि मैं अपने इश्ट के नाम के अपने मा सवारी शक्ति जो भी है उसके नाम के वरत करूँगा ये वरत करूँगी वरत रख लिये, संकल्प ले लिया कि मैं जिंदगी भर करूँगा, जब तक मेरी जिंदगी रहेगी, मैं बीच में वरत को नहीं छोड़ूँगा जैसे जैसे आप वरत करते हों, आपकी शक्तियां बढ़ती जाती हैं, धीरे धीरे आपके मुँ से लिग निकले विवचन सत्ते होने लग जाते हैं, आपको लगता है आपके उपर कृपा हो गई शक्ति आ गई, आपके अंदर माता आने लग गई, लोग आपको कहते हैं हमार ये काम हो गया कुछ लोग आपको प्रशाद भोग देका जा रहे हैं कुछ नहीं देका जा रहे हैं अब इनसान के मन में एक भ्रहम पैदा हो जाता है कि हमें गुरू बनाना चाहिए गुरू को बता दिया अपने बारे में पता नहीं था कि बताना है या नहीं बताना है बताना ही पड़ता है जब गुरु दारना लेनी पड़े तो अब वो गुरू आपसे जड़ गया उसने आपकी शक्ति का बंदन कर दिया आपको तो पता ही नहीं था आप एक फ्रेशर थे आपके उपर सिरफ शक्ति आपती थी आपका काम करती थी लोगों का काम करती थी मिन्स आपके भाव से परसन हो के पर उसने चल कर दिया, बंदन कर दिया शक्ती का, अब दीरे दीरे आपके घर के काम भिगडे, आपके मुँझे निकले वे वचन सत्ते नहीं हो रहे, अब आप सिस्टम सुरू हो जाता है भगतों के पास चक्कर गेडे लगाने का, ठीक है? अब आप लोग ये सोचते हो के मुझे मेरी पहले वाली सवारी मिल जाए, क्या क्या गलती करी, पहली बात तो आपने वो वरत रखने छोड़ दिये, जो आपने संकल्प लिया था, छोड़ दिये, बिल्कुल छोड़ देते हो, जो जो अप प्रति दिन लगाते थे, जिस निय नियम बनाया था, कि ये मेरी माता का दिन है, इस दिन मैं ब्रह्मचारिय रखूंगी, और प्याज लसुन नहीं मुझे खाने है, अगर आपके घर में 30 सिकंडा मीट का प्रियोग होता है, तो इस दिन हमारे घर में नहीं बनेगा, बहुत लोगों ने कहा, कि हम अंगलवार शनिवार को अमारे घर में यी चीज़े यूज नहीं होती, बाकी दिन हम खा लेते हैं, पर दीरे दीरे क्या हुआ कि घर में एक दिन शनिवार को तड़का लग गया, और अचानक से उसका भी मन कर गया, जिसने नियम बनाये थे, और उसने सोचा कि छोड़ो, जब बनी गय खा भी लेते हैं, जो नियम आपने बनाये वो नियम आपने घंडित कर दिये, कहीं गलतियां, कहीं भूल ऐसी हो जाती है इंसान से, कि उनकी शक्ती रूष्ट हो जाती है, सवारी रूष्ट हो जाती है, और कहीं बार बंदन हो जाता है भी गुरू के द्वारा, जिन उनने मिलेगी आपको अब केवल एक वहम है एक उर्जा ही आपके अंदर है वो अब बोलती नहीं है वो अब वचन नहीं करती है क्यों जो बोलने वाली वचन करने वाली शक्ति थी वो तो जा चुकी है और भगवान जो चीज दे देता है वो कभी लेता नहीं है ठीक है सवारी दीत उस शक्ति का बहुत माता बहने रो रही है कि हम बड़े बड़े दरवारों से बड़े बड़ी गद्धियों से जुड़े और हमने बहुत पैसा दिया और एक समय के बाद हमारी शक्ति भी गई हमारा पैसा भी गया तो ऐसे लालची लोग भी हमारी शक्तियों के साथ छेड़ जहाड कर देते हैं और कहीं बार हमारी पैत्रिक सिद्धियां आमें मिल जाते हैं हम पूजा पाट भी नहीं करते exemplo कुल में कोई पूज़ पाट करता था वह सक्टिया जाती है हमें उसके नियमी не alerts हो सकता है वह साथ विथ पे पूज़ दे हम तामसिक पे चलने लग जाते हैं, हो सकता है तामसिक लाग हो, हम सात्विक पे चलने लग जाते हैं, उनको जब प्रोपर भोग परसाद नहीं मिलता, तब वो शक्तियां भी हमारे साथ ऐसा खेल रचाते हैं, हमें पता ही नहीं चल पाता कि क्या चीज है, तो ऐसे बहुत सा ले करके मंत्र ले करके दुबारा से सेवा पूजा करनी पड़ेगी यही एक उपाय है शेवा पूजा करके अब उन मंत्रों को जागरित करो अपने गुरू के इसाब से जागरित करो तभी वो मिल सकती है अन्यथा नहीं तुवाशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई और जिन लोगों के उपर सवारी आ रही है आपने अपने नियम को खंडित ना होने दे अगर नियम खंडित हो चुके हैं सवारी दुबारा पाना चाहते हैं तो भई कोई न कोई गुरु धारन करें अपनी शक्ति की सेवा में लगे रहें सभी को जैना